आज मैं आपको नवरात्र में नौ दिनों की साधना में देवी के अलग अलग स्वरूप की साधना कैसे करनी है नौ दिन तक, ये तो मैं आपको हर दिन जानकारी देता रहूंगा और उसके साथ साथ मैं आपको आज कुछ विशेष जानकारी और भी देने आया हूं। आज से मैं आपको लगातार नौ दिन तक ये भी बताता रहूंगा कि नवरात्र के इन नौ दिनों में ना सिर्फ देवी दुर्गा के अलग अलग स्वरूप की आप आराधना कैसे करें, मैं आपको ये भी बताऊंगा कि दस महाविद्या के किस स्वरूप की आराधना आप नवरात्र के किस दिन में करें जिससे आपके जीवन का जो दुख है, संताप है, कष्ट है, वो आपसे दूर हो जाए। तो आज हम लोग नवरात्र के प्रथम दिन में किस देवी की किस महाविद्या की आराधना करनी है इस पर चर्चा करेंगे। नवरात्र के प्रथम दिन की महादेवी का जो स्वरूप है वह काली स्वरूप है। इनकी साधना किसी भी साधक को उत्तर दिशा की ओर मुख करके करनी चाहिए। इनका जो मंत्र है मैं वो भी आपको बताता हूं। इस मंत्र को ध्यान से सुनिए और इसका उसी मेरे बताए अनुसार यदि आप जाप करते हैं तो आपको बहुत अच्छा लाभ मिलेगा। इनका मंत्र है क्रीं ह्रीं काली ह्रीं क्रीं स्वाहा। इस मंत्र का कम से कम 1100 बार किसी भी साधक को जाप करना चाहिए और अगर आप कोई विशेष सिद्धि चाहते हैं, कार्य की सिद्धि चाहते हैं, तो आपको किसी योग्य आचार्य के द्वारा इनकी जाप को कराना चाहिए। और अगर किसी व्यक्ति के पास समय का अभाव है, कोई इनकी साधना नहीं कर सकता है, 1100 बार मंत्रों का जाप नहीं कर सकता है, तो आपको ऐसी परिस्थिति में कम से कम 108 बार 108 बार सुबह और शाम जाप कर लेना बहुत अच्छा लाभ देता है। दस महाविद्या की साधना करने वाले सभी जातक को, सभी साधक को 9 दिनों फलहार में रहना चाहिए तथा किसी एक रंग के वस्त्र को 9 दिनों तक धारण करना चाहिए। रंगों में तीन रंग सबसे ज्यादा प्रमुख बताए गए हमारे शास्त्रों में। काला रंग महाविद्या की साधना के लिए सर्वोत्तम बताया गया है, लाल रंग का वस्त्र धारण करना मध्यम बताया गया है और सफेद रंग का वस्त्र धारण करना एकदम न्यूनतम बताया गया है। यानी सबसे जो लो लेवल है वो सफेद रंग के वस्त्र को धारण करके यदि आप साधना करेंगे तो उसमें सबसे न्यूनतम फल प्राप्त होगा। इस प्रकार का साधना जो है, इस प्रकार की साधना किसी भी साधक के लिए विशेष होती है, परंतु सामान्य भक्तजन जो इतनी साधना प्रक्रिया को न कर सके, गृहस्थ जीवन में रहते हुए आप अपने ऑफिस भी जा रहे हैं, आप अपने बिजनेस को भी देख रहे हैं, तो आपसे जैसे बन पड़ता है, जो भी आपके पास शुद्ध वस्त्र उपलब्ध हैं, आप लाल, पीले या काले, सफ़ेद जो भी धारण कर सकते हो वो कर लें और कम से कम 108 बार 108 बार मंत्रों का जाप कर लीजिए। जो मंत्र मैंने बताए हैं, इस मंत्र के जाप करने से आपके घर में सुख शांति बनी रहती है और अकाल मृत्यु का जो भय है, शत्रु का जो भय है, वो आपसे कोसों दूर चला जाता है। माँ काली की ऐसी कृपा होती है। तो आज मैंने आपको बताया कि नवरात्र के पहले दिन से आरंभ करके आने वाले 9 दिनों तक आपको कैसे देवी के अलग-अलग स्वरूप की साधना करनी है और उसके साथ-साथ महाविद्या के किस स्वरूप की साधना किस दिन करें और उसकी प्रक्रिया क्या हो, मंत्र कौन सा हो, किस दिशा की तरफ साधना करें, ये सारी जानकारी मैं आपको समय-समय पर देता रहूंगा। आज के लिए बस इतना ही। जय मां काली।
अभी तक मैंने आपको बताया कि नवरात्र की आज द्वितीया तिथि में मां ब्रह्मचारिणी की आराधना आप कैसे करेंगे। अब मैं आपको बताता हूं कि आज कौन से महाविद्या के स्वरूप की आराधना आपको किस प्रकार करनी है। आज की तिथि में महादेवी मां तारा के स्वरूप की आराधना की जाती है। इनकी साधना किसी भी साधक को ईशान कोण की ओर मुख करके करनी चाहिए। अब आप सोचेंगे कि ये ईशान कोण कौन सा होता है। ईशान कोण यानी उत्तर और पूर्व के बीच का जो स्थान है उसे ईशान कोण कहते हैं। अब मैं आपको बताता हूं कि आप मां तारा की साधना करने के लिए कौन से मंत्र का प्रयोग करें। मां तारा की साधना के लिए क्रीं ह्रीं तारा ह्रीं क्रीं स्वाहा इस मंत्र का आपको जाप करना चाहिए और इस मंत्र का जाप कम से कम 1100 बार तो अवश्य करना चाहिए। यदि आपके मन में किसी विशेष कार्य की सिद्धि के लिए आप इनका कोई संकल्प लेकर के जाप करना चाहते हैं तो ऐसी परिस्थिति में आपको किसी योग्य आचार्य की आवश्यकता पड़ेगी, क्योंकि वो मंत्र जाप अनुष्ठान आपसे संभव नहीं हो पाएगा। सामान्य भक्तजन जिनके पास समय का अभाव है उनके लिए करना ये चाहिए आपको कि आप सुबह और शाम दोनों समय में, दोनों संध्या काल में 108 बार 108 बार इनके मंत्रों का जाप करते हैं। यदि आप ऐसा करते हैं तो आपका, आपके परिवार का और आपके पुत्रों का हर प्रकार के कष्टों का नाश होता है। अगर पुत्रहीन महिलाएं, पुत्रहीन स्त्रियां इस मंत्र का जाप करती हैं तो उन्हें पुत्र रत्न की प्राप्ति होती है। इस मंत्र के जाप से आप शत्रुओं पर विजय भी प्राप्त कर सकते हैं। किसी भी प्रकार का भय, अकाल मृत्यु आपको कभी भी परेशान नहीं करती। तो इस प्रकार मैं आपको आगे भी बताता रहूंगा कि नवरात्र के 9 दिनों की साधना को और ज्यादा बली कैसे बनाया जाए, कैसे इन 9 रातों का, इन 9 दिनों का ज्यादा से ज्यादा लाभ आप ले सकें। माँ दुर्गा के अलग अलग स्वरूप और महाविद्या के अलग अलग स्वरूप की किस प्रकार, किस विधि विधान से साधना करनी है, ये जानकारी भी मैं आपको आगे देता रहूंगा। अभी के लिए आज्ञा दीजिए, नमस्कार। अब समय है मैं आपको ये बताऊं कि आज नवरात्रि के तीसरे दिन आप किस महाविद्या की साधना करें। नवरात्रि के तृतीया तिथि में यानी तीसरे दिन में महादेवी माँ भुवनेश्वरी की साधना की प्रक्रिया की जाती है। अब मैं आपको बताता हूं कि इनकी साधना आपको कैसे करनी है। इनकी साधना किसी भी साधक को पूर्व दिशा की ओर मुख करके करनी चाहिए। इन देवी का जो मंत्र है वो बहुत ही दुर्लभ और बहुत ही चमत्कारी है। ये मैं आपको बताता हूं, आप इसे सुन लें, समझ लें और लिख लें और उसी प्रकार इनकी साधना आप करें। इनका मंत्र है क्रीं ह्रीं भुवनेश्वरी ह्रीं क्लीं स्वाहा। इस मंत्र का जाप किसी भी जातक को कम से कम 1100 बार करना चाहिए। विशेष सिद्धि या अगर आप कोई साधना चाहते हैं, किसी कार्य की सिद्धि चाहते हैं, तो ऐसी अवस्था में आपको किसी योग्य आचार्य के द्वारा जो इनके मंत्रों की निश्चित संख्या है आपको उसका मंत्र जप अनुष्ठान करा लेना चाहिए। सामान्य भक्तन, भक्तजन जो 1100 बार इस मंत्र का जाप नहीं कर सकते उन्हें प्रयास ये करना चाहिए कि कम से कम 108 बार सुबह और 108 बार शाम को इस मंत्र का आप जाप करें।
यदि आप इस प्रकार से इनके मंत्रों का जाप करते हैं और माँ भुवनेश्वरी की आराधना करते हैं तो तीनों भुवन के सभी प्रकार के सुख सुविधाएं आपको प्राप्त होती हैं तथा दरिद्रता जो है वो आपके घर से कोसों दूर चली जाती है और आपको अपार सुख और ऐश्वर्य की प्राप्ति होती है। तो ये तो रहा आज मैंने आपको बताया कि कैसे आपको तीसरे दिन माता के स्वरूप की आराधना करनी है। आगे भी पूरे नवरात्रि भर मैं आपको बताता रहूंगा कि आपको हर तिथि के अनुसार नौ दुर्गा में से किस स्वरूप की आराधना किस विशेष प्रक्रिया से करनी है और उस तिथि में ही कौन सी महाविद्या के स्वरूप की आप आराधना करें कि जिससे आपके मन के जो अभिष्ट कार्य हैं वो सिद्ध हो जाएं। तो अभी के लिए बस इतना ही, मुझे आज्ञा दीजिए, फिर मिलते हैं। जय देवी दुर्गा। अभी तक मैंने आपको बताया कि आज नवरात्र की चतुर्थी तिथि में देवी दुर्गा के किस स्वरूप की आप आराधना किस किस विधि से, किस विधान से करें और किस प्रकार करें। अब मैं आपको बताता हूं कि चतुर्थी तिथि में ही महाविद्या के कौन से स्वरूप की आराधना करते हैं और उनकी प्रक्रिया क्या होनी चाहिए। नवरात्रि की चौ, चौथे दिन यानी चतुर्थी तिथि में महादेवी माँ षोडशी के स्वरूप की आराधना की जाती है। इनकी साधना किसी भी साधक को आग्नेय कोण की तरफ मुख करके करना चाहिए। अब आपके मन में यह प्रश्न आएगा कि आग्नेय कोण कौन सा कोण होता है, कौन सा कोना और कौन सी दिशा होती है। आग्नेय कोण जो है वो पूर्व और दक्षिण दिशा के बीच का कोण कहा जाता है। वह बीच का स्थान जो दक्षिण और पूर्व में पड़ता है उसे आग्नेय कोण कहते हैं। कोई भी साधक आग्नेय कोण में बैठ करके, मैं आपको अब मंत्र बताने जा रहा हूं कौन से मंत्र का आपको जाप करना है। इस विशेष मंत्र का यदि जाप करता है तो माँ षोडशी की कृपा बहुत अच्छे से मिलती है। यह मंत्र इस प्रकार है: क्रीं ह्रीं षोडशी ह्रीं क्रीं स्वाहा। इस मंत्र का कम से कम 1100 बार आपको जाप करना चाहिए। और अगर आप कोई विशेष सिद्धि चाहते हैं, मन में कोई विशेष भाव है, तो माँ षोडशी के लिए जो साधना का जो एक संख्या है, निश्चित संख्या है मंत्र जाप की, आपको उसके अनुसार मंत्र जाप करना चाहिए। कोई ऐसा व्यक्ति जिसके पास समय का अभाव है, वो गृहस्थ जीवन में रहता है, आप नौकरी पे जाते हैं, आपके पास बिजनेस है, आप समय नहीं दे पाते, तो कम से कम 108 बार सुबह और 108 बार शाम को आपको इनके मंत्रों का जाप करना चाहिए। जो आज की तिथि में माँ षोडशी की आराधना करता है उसका यौवन बना रहता है तथा उस व्यक्ति में आकर्षण की शक्ति और ज़्यादा बढ़ती है। आप किसी के भी सामने जाएंगे वह व्यक्ति आपकी तरफ आकर्षित हो जाएगा, जिसे सम्मोहन शक्ति कहते हैं, वह शक्ति आपको मिलती है। साथ ही साथ जो पुरुष या महिला इस मंत्र का जाप करते हैं उन्हें भगवान शिव के पुत्र कार्तिक के समान वीर पुत्र की प्राप्ति होती है। तो ये तो थी बात आज मैंने आपको बताया कि चतुर्थी तिथि में आप किस महाविद्या की साधना किस प्रक्रिया से करें। आगे नवरात्र के बाकी तिथियों में भी मैं आपको इसी तरीके की संपूर्ण जानकारी देता रहूंगा, दुर्लभ जानकारी देता रहूंगा, जिससे आम नवरात्रियों से अलग आपकी इस बार की नवरात्रि हो। और जब आप कुछ अलग और विशेष साधना करेंगे तो निश्चित ही महादेवी और महाविद्या की कृपा से आपके जीवन का जो कष्ट है, दुख है, संताप है, वो दूर हो जाएगा। तो अब अभी इस समय मुझे आज्ञा दीजिए, फिर मिलेंगे पूरी जानकारी के साथ। जय मां षोडशी।
अब हम लोग चर्चा करेंगे कि आज आप पांचवें दिन कौन सी महाविद्या की आराधना करें। नवरात्र के पांचवें दिन अर्थात पंचमी तिथि में छिन्नमस्तिका काली की आराधना करने का विधान बताया गया है हमारे शास्त्रों में। इनकी साधना किसी भी साधक को दक्षिण दिशा की ओर मुख करके करनी चाहिए, अर्थात जब भी आप छिन्नमस्तिका काली की आराधना करेंगे तो आपका मुख दक्षिण दिशा की तरफ होना चाहिए और आपको प्रयास आज ये करना चाहिए कि माँ छिन्नमस्तिका की साधना के लिए आप काले रंग के वस्त्रों का प्रयोग करें। और अब जो मैं मंत्र बताने जा रहा हूं, इस मंत्र का जाप आपको करना चाहिए आज की तिथि में। इनका मंत्र इस प्रकार है, क्रीं ह्रीं छिन्नमस्तिका ह्रीं क्रीं स्वाहा। मंत्र एक बार आप पुनः सुन लें, क्रीं ह्रीं छिन्नमस्तिका ह्रीं क्रीं स्वाहा। इस मंत्र का कम से कम 1100 बार जाप आज की तिथि में किया जाना चाहिए। यदि आपके पास समय का अभाव है तो इस महामंत्र को कम से कम 108 108 बार दोनों समय करें, सुबह भी और शाम भी। यदि आप ऐसा करते हैं तो हर प्रकार के कष्टों से, दुष्टों से और शत्रुओं से आपकी सुरक्षा होती है, दुष्टों का नाश होता है तथा उस व्यक्ति के अंदर जो भी तमोगुण गुण रजोगुण है उनका भी नाश होता है। तमो और रजोगुण अर्थात जो आपके अवगुण है, जो आपके अंदर की गंदगी है, उसको भी माँ जो है वो दूर करती है और आपको मन से, शरीर से, भाव से स्वच्छ बनाती है। तो इस प्रकार से इस विधि विधान से यदि आप आज की तिथि में, पंचमी तिथि में माँ छिन्नमस्तिका की आराधना करते हैं तो निश्चित ही माँ छिन्नमस्तिका आपका और आपके परिवार का कल्याण करती है। अब मुझे आज्ञा दीजिए, कल और भी ऐसी जानकारी लेकर के मैं आपके सामने उपलब्ध होऊंगा। अभी मुझे आज्ञा दीजिए, नमस्कार। नमस्कार। आज नवरात्रि का छठा दिन है और हम चर्चा करेंगे कि आज आपको महाविद्या के कौन से स्वरूप की आराधना करनी चाहिए और उनकी साधना के लिए विधि विधान क्या हो और किस मंत्र का आप प्रयोग करें। तो नवरात्र के छठे दिन महादेवी माँ भैरव, भैरवी के स्वरूप की आराधना करने का विधान हमारे शास्त्रों में मिलता है। इनकी साधना किसी भी साधक को नैऋत्य कोण की ओर मुख करके करनी चाहिए। अब आप सोचेंगे कि नैऋत्य कोण कौन सा है। नैऋत्य कोण यानी दक्षिण और पश्चिम के बीच का जो स्थान होता है उसे नैऋत्य कोण कहते हैं। नैऋत्य कोण में इनका इनका जब आप इनकी साधना करें तो आपका मुख यानी किसी भी साधक का मुख नैऋत्य कोण की तरफ होना चाहिए। इनकी साधना के लिए जो मंत्र आप प्रयोग करेंगे वह इस प्रकार है, क्रीं ह्रीं भैरवी ह्रीं क्रीं स्वाहा। इस मंत्र को कम से कम आप 1100 बार जाप करें और आपके मन में यदि किसी विशेष सिद्धि के लिए आप इनकी साधना करना चाहते हैं, ऐसी कोई आवश्यकता है आपकी, तो आपको किसी योग्य आचार्य की आवश्यकता लेनी सहायता लेनी चाहिए। सामान्यतः किसी भी भक्तजन को कम से कम 108 बार सुबह और 108 बार शाम को संध्या काल में इस महामंत्र का जाप करना चाहिए। इस मंत्र का जाप करने से दुष्टों का नाश होता है और अकाल मृत्यु, अकारण मृत्यु, अकाल भय, दुष्टात्मा के प्रभाव से आपका बचाव होता है। और उसके साथ साथ आपके मन में किसी भी प्रकार का कष्ट हो तो आप माता के चरणों में अपने कष्ट को, अपने भाव को निवेदित करें और इस साधना के उपरांत माता की आप आरती करें तो आपको बहुत अच्छा लाभ मिलता है।
इस प्रकार की और भी बहुत सारी जानकारियां पूरे नवरात्र पर्यंत हम आपको देते रहेंगे, लेकिन अभी के लिए आज्ञा दीजिए। नमस्कार। आज नवरात्र की सप्तमी तिथि है, अर्थात सातवां दिन। तो आज अब मैं आपको बताऊंगा कि सातवें दिन कौन सी महाविद्या की आराधना और साधना आपको करनी है, उसके लिए विधि विधान क्या हो, किस दिशा की तरफ आप साधना करें और कौन से महामंत्र का जाप करें। नवरात्र की सप्तमी तिथि में अर्थात सातवें दिन मां धूमावती की आराधना करने का विधान हमारे शास्त्रों में मिलता है। मां धूमावती की साधना किसी भी साधक को, किसी भी भक्त को पश्चिम दिशा की ओर मुख करके करनी चाहिए, ऐसा प्रमाण हमारे शास्त्रों में हमें प्राप्त होता है। इनका महामंत्र अब मैं आपको बताता हूं, उसका आपको किस प्रकार जाप करना है वह विधि भी मैं आपको बताऊंगा। क्रीं ह्रीं धूमावती ह्रीं क्रीं स्वाहा, इस मंत्र को कम से कम आप 1100 बार जाप करें। अगर आपके पास समय का अभाव है तो आप 108 बार 108 बार दोनों समय में यानी सुबह और शाम इस मंत्र का जाप कर सकते हैं। किसी विशेष काम के लिए यदि आप सिद्धि करना चाहते हैं, किसी विशेष अनुष्ठान को आप करना चाहते हैं, तो उसके लिए आपको योग्य आचार्य के देखरेख के, उनके मार्गदर्शन की आवश्यकता पड़ सकती है। तो इस प्रकार से यदि आप माता के इस मंत्र का जाप करते हैं तो आपके घर से रोग, कलह, दरिद्रता का नाश होता है और सुख समृद्धि की स्थापना आपके परिवार में होती है। और आपकी तरफ कभी भी शत्रुओं की दृष्टि जो है वो कभी भी आपकी तरफ बढ़ेगी नहीं। ये इस मंत्र का और इस स्वरूप का चमत्कार है। तो इस तरीके से आप माँ धूमावती की आराधना करें। नवरात्र की ये जो साधना का क्रम है वो आपके लिए सफल हो और आपके जीवन के लिए मंगलकारी हो, ऐसी हमारी प्रार्थना है। अभी मुझे आज्ञा दीजिए, मैं फिर बहुत सारी जानकारी लेकर के आपके साथ उपलब्ध होऊंगा। नमस्कार। नमस्कार। आज नवरात्रि की अष्टमी तिथि है। नवरात्रि की अष्टमी तिथि में बहुत सारे लोग आज कुमारी पूजन कर रहे हैं और कुछ तो कर चुके होंगे। आज मैं आपको ये बताऊंगा कि अष्टमी तिथि में आपको कौन सी महाविद्या की आराधना और किस प्रकार करनी चाहिए। नवरात्र के आठवें दिन में महादेवी मां बगलामुखी के स्वरूप की आराधना करने का विधान या प्रमाण हमारे शास्त्रों में हमें प्राप्त होता है। मां बगलामुखी की साधना किसी भी जातक को या किसी भी साधक को वायव्य कोण अर्थात उत्तर पश्चिम के कोण की तरफ मुख करके करनी चाहिए। मां बगलामुखी के मंत्रों का जाप कौन सा आपको करना है मैं बताता हूं। क्रीं ह्रीं बगलामुखी ह्रीं क्रीं स्वाहा, इस मंत्र के साथ आप यदि माता की आराधना करते हैं, मां बगलामुखी की साधना करते हैं और पीले वस्त्र धारण करके करते हैं, हल्दी की माला पर इस मंत्र का जाप करते हैं तो आपको बहुत अच्छा लाभ मिलता है। इस मंत्र का जाप आपको 1100 बार कम से कम अवश्य करना चाहिए। कोई कोर्ट कचहरी का मुकदमा हो, न्यायिक वाद विवाद हो, आपस में बहुत ज़्यादा तनाव और विवाद रहता हो, दो लोगों के बीच में कुछ वाद विवाद अगर हो गया हो, किसी अगर आपको ऐसा लगता है कि आपके ऊपर किसी ने तांत्रिक क्रिया कर रखी है, उस तांत्रिक क्रिया से आपको अपना बचाव यानी प्रतिरक्षण करना है, तो इस मंत्र का जाप करना चाहिए, यानी बगलामुखी देवी की साधना करनी चाहिए। किसी भी प्रकार के दुष्ट व्यक्ति या दुष्ट प्रकृति के लोगों का नाश करने के लिए मां बगलामुखी की साधना बहुत ज्यादा आवश्यक मानी गई है। आप जब भी इस मंत्र का जाप करें, जिस तरीके से मैंने बताया कि आपको हल्दी की माला का प्रयोग करना है, आपकी जब ये साधना पूर्ण हो जाए तो इस हल्दी की माला को लेकर के आप आसपास के किसी पीपल वृक्ष के आसपास चले जाएं और वहां पीपल के वृक्ष पर जाकर के आप इस माला को टांग दीजिए या वहां छोड़ करके चले आइए। ये एक दिन की साधना आपको अपने शत्रुओं से, जो भी लोग आपके लिए दुर्भावना रखते हैं, जो आपके लिए तंत्र मंत्र करते हैं, इन सब से सुरक्षा देगी और आपके जीवन को सुखमय बनाएगी। तो इस तरीके से अब मैंने आपको बताया कि आज आप अष्टमी तिथि में कैसे देवी की आराधना करें। अब समय है कि आप अपनी साधना में ध्यान दें और मुझे आज्ञा दें। नमस्कार।